हेलो एवरीवन, मैं हूं पारुल और स्वागत है आपका cravings be your own chef पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं कच्चे आम के अचार की रेसिपी। ये इंस्टेंट अचार है, लेकिन आप इसको महीनों तक खा सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने पाँच कच्चे आम लिए हैं। इनको सबसे पहले तो हम अच्छे से धो लेंगे और इनको धोने के बाद हम इनको एक कपड़े से रगड़ कर पोंछ लेंगे। और आप चाहें तो इनको थोड़ी देर धूप में या फिर हवा में रख दें ताकि इसमें ज़रा सा भी पानी का असर ना रहे। ये एकदम ड्राई होने चाहिए, तभी हमारा जो अचार है वो लंबे समय तक हम चला सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने इनको पोंछ कर थोड़ी देर के लिए इनको हवा में रख देती हूँ और उसके बाद हम इनको ऐसे टुकड़ों में काट लेंगे। मैंने यहाँ पर इनको इस तरीके के टुकड़ों में काटा है, आप चाहें तो और छोटे या फिर थोड़े और बड़े टुकड़े भी कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक फ्राई पैन लेंगे और उसमें कुछ सूखे मसाले हमें रोस्ट करने हैं। तो सबसे पहले तीन टेबल स्पून जीरा हम इसमें डालेंगे। फ्लेम को यहाँ पर मैंने एकदम लो रखा है अभी। तो तीन चम्मच जीरा और दो चम्मच जो राई होती है ना, वो मैंने यहाँ पर डाली है, और एक चम्मच मेथी दाना। और ये सेम ही साइज़ की जो चम्मच है ना, टेबल स्पून, वो मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस तरीके की किसी भी चम्मच से आप मेज़रमेंट कर सकते हैं। इन सारे मसालों को हम लो से मीडियम फ्लेम के बीच में दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे ताकि अच्छे से रोस्ट हो जाएं और इनका जो अरोमा है वो थोड़ा सा अलाइव हो जाए। तो इस तरीके से इनको चलाते हुए भून लें। इनको ओवर कुक ना करें, क्योंकि अगर इनको थोड़ा सा ज़्यादा ओवर रोस्ट आपने कर लिया तो फिर इन, इनका जो टेस्ट है वो थोड़ा कड़वा लगेगा। तो बिल्कुल हल्का सा हमें एकदम भूनना है। तो यहाँ पर मसाले जो हैं वो भुनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इनको बिल्कुल ठंडा होने देते हैं। तो एक प्लेट में निकाल लेंगे और इनको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और उसी फ्राई पैन में अब हम थोड़ा सा तेल लेंगे। तो एक कटोरी से नापकर मैंने यहाँ पर तेल लिया है। मैं यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल, सरसों का जो तेल होता है वो इस्तेमाल कर रही हूँ। तो डेढ़ कटोरी, ये जो छोटे साइज़ की कटोरी है ना, इसी से नापकर डेढ़ कटोरी तेल मैंने इसमें डाला है। और इसको हम एकदम स्मोकी हॉट होने तक गर्म करेंगे और उसके बाद इसको ठंडा होने देंगे। एकदम ठंडा ये तेल हो जाना चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पर आप, ये जो तेल है इसमें से धुआं निकलने लगा है। गैस को बंद कर देते हैं और इसको एकदम ठंडा होने देते हैं। अब ये जो कैरी हमने काटी थी ना कच्चे आम, इसको हम एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि हम इनको अच्छे से मिक्स कर पाएँ। तो यहाँ पर मैंने इनको एक बड़े वाले मिक्सिंग बाउल में डाल लिया है। और दूसरी तरफ वो जो राई, जीरा और मेथी हमने भून कर ली थी वो पूरा अच्छे से ठंडे हो जाने के बाद मैंने ग्राइंड करके पाउडर बना लिया है। तो ये एक चम्मच मैंने यहाँ पर हींग डाला है, वही बड़े वाला चम्मच मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ। तो दो बड़े चम्मच ही हम यहाँ पर सौंफ का पाउडर डालेंगे। सौंफ को भी मैंने पीस कर पाउडर बना कर रखा था। और ये दो बड़े चम्मच ही हम यहाँ पर कोरिएंडर पाउडर डालेंगे। एक बड़ा चम्मच ही भरकर हम इसमें हल्दी डालेंगे। और ये है रेड चिली पाउडर, ये तीखे वाला है तो मैं यहाँ पर दो चम्मच डाल रही हूँ।
और ये एक चम्मच यहाँ पर मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है। नमक हम इसमें दो सेम ही चम्मच से नापकर दो चम्मच डालेंगे। और ये जो मसाला हमने बनाकर तैयार किया था अब हम ये डाल देंगे। तो ये जो जीरा, मेथी और राई का जो मसाला हमने पीसकर तैयार किया था ये तीन बड़े चम्मच भर के हम इसमें डाल देंगे। और बाकी जो बच जाए आप उसको उठाकर रख सकते हैं, कोई दूसरा अचार बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो और ये थोड़ी सी कलौंजी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। वैसे ये इंस्टेंट अचार है, कलौंजी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपके पास घर में अवेलेबल है तो आप ज़रूर डालिए, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो इस तरीके से हम सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो कच्चे आम हैं उनके ऊपर ये जो मसाला है बढ़िया से कोट हो जाए। तो ये देखिए कितने अच्छे से मैंने इनको मिक्स कर दिया है। और ये आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर गरम मसाला डाला है। चम्मच को आप ध्यान से देख लें, सिर्फ गरम मसाला मैंने छोटी चम्मच से डाला है, बाकी सारे मसाले मैंने बड़े चमचे से नापकर यहाँ पर लिए हैं। तो ये जो तेल है ये बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो एकदम ठंडा होने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा तेल डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। तो पहले आप इसमें थोड़ा सा तेल डालें और इसको अच्छे से मिलाएं और उसके बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसमें थोड़ा और तेल डालें और फिर इसको एक बार और अच्छे से मिलाएं। तो ये देखिए एकदम बढ़िया से ये मिक्स हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा तेल और डाल देंगे। तेल बिल्कुल ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप यहाँ पर इस्तेमाल करें और सरसों के तेल का ही आप यहाँ पर हो सके तो इस्तेमाल करें, तभी जो अचार है वो बहुत टेस्टी बनेगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और आपको मेरे recipes अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो ये जो अचार है ये ऑलमोस्ट बनकर तैयार है। तो हम इसको रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं, इसको ढककर हम इसको छोड़ देंगे। और सुबह को ये देखिए एकदम बाज़ार का जो अचार आता है ना बिल्कुल वैसा ये लग रहा है। तो बढ़िया से ये अचार जो है बनकर तैयार हो गया है। इसको स्टोर कैसे करना है वो आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर एक कांच का डब्बा लिया है मैंने और उसको अच्छे से धोकर धूप में सुखा लेंगे और एकदम सूखे डब्बे में आप ये अचार डालें तो पूरा भर लें इसको अच्छे से। अगर आप इसको एक हफ़्ते से दस दिन के बीच में फ़िनिश करने वाले हैं तो आप इसको विनेगर डालने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप इसको पंद्रह दिन से ज़्यादा रखने वाले हैं तो आप इसमें एक ढक्कन भरकर विनेगर ऊपर से डाल दीजिए। विनेगर सफ़ेद सिरका मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तो वो जो बचा हुआ तेल था ना वो भी हम ऊपर से डाल देंगे। तो वो जो तेल है वो मैंने सारा डाल दिया है और ऊपर से एक ढक्कन सिरका हम डाल देंगे। सिरका डालने से ये जो अचार है दो से तीन महीने तक आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।